हूँ पटेल आशा EMRS AMBAJI. आज मैं आपको कक्षा सात का गद्य तीन कुत्ते की वफादारी पढ़ाऊँगी। कुत्ते की वफादारी, इस गद्य में कुत्ते की वफादारी की बात की गई है। अपने स्वामी के साथ जो वफादारी करता है, इस कुत्ते की बात की गई है। वो स्वामी भक्त कुत्ता कुत्ता पालतू प्राणी है, फिर भी वो अपने स्वामी के प्रति अपनी जो स्वामी भक्त इस पाठ में दिखाई गई है। तो इस पाठ को हम शुरू करेंगे। इस पाठ के लेखक के लल्लू भाई रबारी। प्रस्तुत कहानी में लेखक ने अपने स्वामी के प्रति जानवर की वफादारी को उजागर किया है। कभी कभी जल्दबाजी में काम करने से पछताने की नौबत आ जाती है। लेखक ने यह बात कुत्ते कुत्ते और बंजारे की इस कहानी के माध्यम से बताई है। उत्तर गुजरात के पाटन जिले में राधनपुर नाम का एक छोटा सा नगर है। वहाँ एक तालाब है, जिनके तट पर एक कुत्ते की समाधि है। समाधि और वह भी कुत्ते की, यह जानवर जानकर आश्चर्य होता है। उसके पीछे एक सुंदर और हृदय को हिला देने वाली कथा है। तो हमने कई बार समाधि देखी होगी, लेकिन हमने समाधि मनुष्यों की देखी, कभी किसी जानवर की नहीं देखी। लेकिन एक कुत्ते की समाधि जो पाटन जिले के राधनपुर गाँव है, वहाँ पर बनाई गई है। तो इसके पीछे क्या कहानी, तो इस कहानी के बारे में हम देखेंगे। पुराने ज़माने में व्यापार का सामान लाने जाने का काम बंजारे करते थे। एक बंजारा था, वह अपने ऊँटों पर गाँव का माल सामान लाद कर शहरों में ले जाता था और वहाँ से मिश्री, गुड़, मसाले आदि भरकर गाँव तक ले जाता था। लाखों का व्यापार था उसका, इसीलिए लोग उसे लाखा बंजारा कहते थे। लाखा के पास एक सुंदर कुत्ता था। कुत्ता बड़ा वफादार था। रात को वह बंजारे के पड़ाव को रखवाली करता था। अगर चोर लुटेरे पड़ाव की पड़ाव की तरफ आते दिखाई देते तो वो कुत्ता भौंक भौंक कर उन्हें दूर भगा देता था। बंजारा अपने कुत्ते की वफादारी से बहुत खुश था। लाखा नाम का एक बंजारा था, वो गाँव से शहर से गाँव में अपना माल सामान लाकर बेचता था, ऊँटों पर माल सामान लाता था। लेकिन उसने कुत्ता पाला था जो उसके माल सामान की रखवाली करता था। एक बार बंजारा व्यापार में मार खा गया। मार खा गया यानी कि नुकसान हुआ और रुपयों की ज़रूरत आ पड़ी। वह राधनपुर के एक सेठ के पास पहुँचा। उसने अपनी बात बताई। सेठ ने कहा, रुपये मैं दे दूँगा, मगर उसके बदले में तुम क्या गिरवी रखोगे? लाखा बोला, सेठ जी मेरे पास फूटी कौड़ी भी नहीं है। मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया है। मेरी जबान पर विश्वास रख के और मुझे रुपये दीजिए, मैं आपकी पूरी रकम सूद समेत एक साल में ही चुका दूँगा। लाखा को बहुत व्यापार में बहुत नुकसान हुआ। तो वो नुकसानी भरपाई करने के लिए एक सेठ के पास पैसे मांगने के लिए गया। तो सेठ ने कहा कि मैं रुपये तो तुम्हें दूँ, लेकिन उसके लिए तुम्हें कुछ गिरवे रखना होगा। तो लाखा ने कहा, मेरे पास कुछ भी गिरवे रखने के लिए है नहीं तो मैं क्या रखूँ? मेरी जबान मुझ पर भरोसा करके मुझे पैसे दीजिए। लेकिन जो बनिया था उसने मना कर दिया। सेठ बोले, कोई बात नहीं, तुम्हारे पास एक कुत्ता है तो तुम इसी जानवर जमानत के रूप में दे दो। जब तुम सारे रुपये लौटा दोगे तब मैं कुत्ता तुम्हें वापस दे दूँगा। सेठ ने कहा कि तुम्हारे पास कुछ नहीं, लेकिन ये तुम्हारा जो कुत्ता है वो मुझे दे दो। जब तुम मुझे पैसे वापस दोगे तो तुम, मैं तुम्हें तुम्हारा ये कुत्ता वापस दे दूँगा। बंजारे को दुख तो बहुत हुआ अपने कुत्ते को देने में, मगर कोई चारा नहीं था। रुपये लेकर वह चला गया। कुछ दिन कुछ दिन बीते। एक बार सेठ के यही चोरी हुई। कुत्ते ने चोरों का पीछा किया। दूर जंगल में जाकर चोरों ने सारा माल सामान जमीन में गाड़ दिया और वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गए। नौ दो ग्यारह हो गए यानी कि भाग गए। कुत्ता वहाँ भौंक भौंक कर सेठ को बताने लगा कि लुटेरे आपकी दुकान को तोड़कर माल उठा ले गए। सेठ तो हक्का बक्का ही रह गए। कुत्ता सेठ की धोती पकड़कर आगे खींचने लगा। सेठ कुत्ते के पीछे पीछे चलने लगे। जहाँ चोरों ने माल छिपाया था वहाँ जाकर कुत्ता अपने पैरों से मिट्टी खोदने लगा। थोड़ा ही खोदने पर सब सामान निकल आया। सेठ की खुशी का कोई पार नहीं था। यह कुत्ते को प्रेम से थपथपाने लगा। कुत्ते को वफादारी पर वह मुग्ध हो गया। घर जाकर उसने यह एक चिट्ठी लिखकर कुत्ते के गले में पट्टे में बांधकर कहा, कुत्ते भाई जाओ तुम अपने मालिक लाखा बंजारे के पास, तुम मुक्त हो। कुत्ता खुश हो गया और अपने मालिक से मिलने के लिए जल्दी जल्दी भागने लगा। बंजारे को बहुत दुख तो हुआ अपना कुत्ता गिर गिरवे रखते, लेकिन फिर भी कोई चारा नहीं था, इसलिए उसने कुत्ता गिरवे रख दिया। कुत्ता सेठ के यहाँ रहने लगा। एक दिन सेठ की दुकान में चोरी हुई तो कुत्ते ने उस चोरों का पीछा किया और जहाँ पर चोरों ने माल सामान गाड़ा था वहाँ पर सेठ की धोती पकड़ कर उसको ले गया। तो सेठ बहुत खुश हुए कि उसका माल सामान सारा कुत्ते ने वापस दिलवा दिया। तो इसीलिए इस कुत्ते को अब वो मुक्त करना चाहते थे, तो इसलिए उसने उन्होंने एक चिट्ठी लिखी और उसके गले में बाँध दी। कुत्ता अपने मालिक से मिलने के लिए जल्दी जल्दी चल पड़ा। इधर लाखा ने भी व्यापार में खूब कमाया, रुपया कमाया। वह सेठ को उसकी रकम वापस करने के लिए उसी रास्ते से आ रहा था। उसने दूर से अपने कुत्ते को अपनी ओर आते हुए देखा। वह नाराज हो गया। सोचने लगा कि कुत्ते ने मेरी जबान काट ली है, उसने बेवफाई की है, अब मैं सेठ को क्या मुँह दिखाऊँगा। उसने आव देखा न ताव, यानी कि कुछ भी कुछ भी सोचे सोचे बिना बस कुत्ते के माथे पर लाठी का प्रहार कर दिया। कुत्ता बेहोश होकर गिर पड़ा। लाखा ने देखा कि कुत्ते के गले में एक चिट्ठी बंधी है। उसने इसे खोलकर पढ़ा, लाखा तुम्हारे कुत्ते ने मुझे सूद समेत रुपये लौटा दिए, अतः कुत्ते को मैं मुक्त करता हूँ। उसने मेरे घर चोरी किए गए माल सामान को वापस दिलवा दिया है। खुश होकर मैंने स्वयं उसे मुक्त किया है। लाखा तो चकित हो गया। वह चिल्लाने लगा, हाय ये मैंने क्या कर दिया, हाय ये मैंने क्या कर दिया। वह कुत्ते के शव को अपनी गोदी में लेकर फुट फुट कर रोने लगा। लेकिन अब पछताए हो तो क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। सेठ ने अपनी खुशी से कुत्ते को मुक्त किया था, फिर भी लाखा को ऐसा लगा जब सामने से कुत्ता आ रहा था, लाखा ने भी बहुत धन कमा लिया था, तो वो सेठ को पैसा वापस दिलवाने दिले वापस पैसा देने के लिए जा रहा था। उसी रास्ते से कुत्ता भी वहाँ आ रहा था, तो कुत्ते को देखकर उसे लगा कि ये वहाँ से भाग आया। उसने कुछ भी सोच सोचे बिना कुत्ते पर लाठी चलाई, कुत्ता वहाँ पर गिर गया और वो धड़ से तड़ पर मर गया। जब कुत्ते के पास लाखा पहुँचा और उसने सेठ की जो चिट्ठी थी वो पढ़ी तो उसे बहुत दुख हुआ, क्योंकि सेठ ने उसमें लिखा था कि तुम्हारे कुत्ते ने मुझे सारा पैसा सूद समेत लौटा दिया है, इसलिए मैं अपनी खुशी से उसे मुक्त करा। तब लाखा को बहुत दुख हुआ। अब अपनी गोदी में कुत्ते का शव लेकर बहुत रोया, लेकिन अब क्या, जब चिड़िया चुग गई खेत। तो इसी प्रकार जल्दबाजी में किसी भी काम नहीं करना चाहिए। अगर किसी जल्दबाजी में हम कुछ काम करते हैं उसको इसका जो परिणाम होता है वो पछताने के सिवाय और कुछ नहीं होता। उसने इस वफादार कुत्ते को समाधि बनाई, जो आज भी पाटन जिले के राधनपुर के तालाब के किनारे पर खड़ी है और उस कुत्ते की वफादारी की कथा संसार को सुना रही है। लाखा ने पश्चाताप के रूप में इस जो उसका जो वफादार कुत्ता था उसकी समाधि पाटन के राधनपुर गाँव में आज भी तालाब के किनारे देखने को मिलती है। ये संसार को बता रही है कि अपने प्राणी हो या को प्राणी जो अपने मालिक के प्रति वफादार था, उसको कुछ भी सोचे बिना उसको मार डाला, तो उसकी पश्चाताप के रूप में आज भी उस समाधि को देखने को मिलती है।